तो दोस्तों अभी आप लोग ये जो वीडियो देख रहे हो, ये वीडियो कल YouTube के क्रिएटर इनसाइडर चैनल पर अपलोड हुआ है, जो कि YouTube का ऑफिशियल चैनल है, YouTube का खुद का चैनल है। और इस वीडियो में YouTube ने खुद कहा है कि कैसे हम नए चैनल्स को ग्रो कर सकते हैं और हमारे वीडियोस का रैंक कैसे होता है। जैसे रैंक का मतलब ये होता है कि जैसे आप किसी टॉपिक को सर्च किए यूट्यूब पे, जैसे लिखोगे how to upload videos on YouTube, तो मेरा वीडियो सबसे आपको फर्स्ट पे दिखेगा। तो जो मेरा वीडियो रैंक कर गया नंबर वन पे, तो वो रैंक कैसे किया, उसके बाद नए चैनल्स को कैसे ग्रो करते हैं, ज़्यादा व्यूज़ कैसे लाते हैं, ये सब चीज़ों पे जो है कल डिस्कशन किया है यूट्यूब ने खुद। यूट्यूब के खुद ऑफिशियल चैनल पर ये अपलोड हुआ था और वो इंग्लिश लैंग्वेज में है। तो आज की इस वीडियो पे मैं दोस्तों आप लोगों को बताऊंगा कि वहाँ पर उस वीडियो पे क्या-क्या कहा गया है, आपको क्या-क्या करना पड़ेगा अपने एक नया यूट्यूब चैनल अगर आपका है तो आप कैसे ज़्यादा से ज़्यादा व्यूज़ ला सकते हो, अपने चैनल को ग्रो कर सकते हो। सो गाइज आज की इस वीडियो का टॉपिक ही यही है कि नए यूट्यूब चैनल्स को कैसे ग्रो करें। सो देखते रहिए इस वीडियो का, आप लोगों को बहुत ज़्यादा नॉलेज मिलने वाला है, तो वीडियो के एंड तक देखते रहना और चैनल पर नए होते सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि दोस्तों आपको यूट्यूब से रिलेटेड ऐसी वीडियो इस चैनल पर मिलती रहती है। साथ ही दोस्तों आप मुझे इंस्टा पे फॉलो कर सकते हो, मेरा manoj dey 23 यूजर नेम है, या फिर लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पे भी मिल जाएगा। चलेगा आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड सबसे पहला जो है वहाँ पर क्वेश्चंस का कुछ कुछ आंसर किया गया था क्रिएटर इनसाइडर के चैनल पर, तो मैंने यहाँ पर सारा नोट करके रखा हुआ है। तो सबसे पहला ये था कि जब आप वीडियो को अपलोड कर देते हो और मान लीजिए आपका व्यूज़ नहीं आ रहा है तो आपको क्या करना है। तो यहाँ पर मैं कुछ चीज़ें आप लोगों के साथ दिखाऊंगा, उसके बाद आप लोगों को ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा कि आपको अपने चैनल को कैसे ज़्यादा से ज़्यादा आप अपने वीडियोस पे व्यूज़ ला सकते हो। ठीक है, तो चलिए मैं यहाँ पर स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन कर लेता हूँ, फिर मैं आप लोगों को सारा डिटेल में दिखाऊंगा। तो दोस्तों ये चीज़ जो है आपको क्या करना है मैं अभी आप लोगों को बता रहा हूँ। सबसे पहली बात तो ये कि जब आप अपने वीडियो को अपलोड कर देते हो, अपलोड करने के बाद क्या करना है कि आपका देखना कि आ, क्या करना है, आपको यूट्यूब स्टूडियो पर जा करके अपने वीडियो का सीटीआर चेक करना है। यूट्यूब का सीटीआर और एडसेंस का सीटीआर दोनों अलग है। एडसेंस का सीटीआर अगर 10% से हाई हो जाता है तो आपका डिमोनेटाइज हो सकता है चैनल, लेकिन यूट्यूब का जो सीटीआर होता है उसका मतलब होता है क्लिक थ्रू रेट, मतलब आपके वीडियो जो लोगों तक पहुंचाया जा रहा है, जैसे यूट्यूब ने आपके वीडियो को कई लोगों तक लेके गया, उनके ब्राउज फीचर में हो, सजेशंस में हो, कहीं भी हो, मान लीजिए एक हज़ार लोगों तक आपके वीडियो को यूट्यूब ने भेजा, लेकिन आपके वीडियो पे जो है वहां पर कितने लोगों ने क्लिक किया, आपके वीडियो को कितने लोगों ने ओपन किया, कितने लोगों ने देखा, वो होता है यूट्यूब का सीटीआर, जिसका फुल फॉर्म है क्लिक थ्रू रेट। तो यहाँ पर आपको अपने वीडियो को अपलोड करने के बाद अगर आपका वीडियो में अच्छा व्यूज़ नहीं आ रहा है तो आप वहाँ पर सीटीआर चेक कर लेना कि आपका सीटीआर कितना आ रहा है। अगर आपका सीटीआर फाइव परसेंट से भी कम है, फाइव परसेंट का मतलब है कि मीडियम है, मतलब ठीक ठाक है, फाइव से भी अगर कम है तो आप समझ जाना कि आपके वीडियो का टाइटल और थंबनेल ये दो चीज़ आपका सही नहीं है। तो आपको क्या करना है कि यूट्यूब ने खुद कहा है कि आप अपने वीडियो का टाइटल और थंबनेल उस टाइम चेंज कर देना। इससे क्या होगा कि मतलब कि मोर अट्रैक्टिव बनाने की कोशिश करना, जो आपका थंबनेल है उससे भी अच्छा करने की कोशिश करना और टाइटल जो है उससे भी कैची टाइटल बनाने की कोशिश करना, जैसे लोग क्लिक करें।
उनको देखने में एक्साइटमेंट हो कि यार वीडियो में है क्या। तो अभी आप लोग सीटीआर कैसे चेक करोगे उसके लिए मैं थोड़ा सा भी आप लोगों को मैं दिखा देता हूँ, ठीक है। तो आप लोगों को क्या होगा कि आपको समझ में आएगा कि आपको सीटीआर चेक कैसे करना है। तो अभी गाइस आप लोग देख सकते हो मैंने स्क्रीन रिकॉर्डिंग यहाँ पर दिख रहा होगा, तो यहाँ पर मेरा ब्लॉग चैनल ओपन किया हुआ, तो मैं यहाँ पर एक वीडियो को ओपन करता हूँ, ठीक है। मैं कल का वीडियो को ओपन कर लेता हूँ। कल के वीडियो को ओपन करने के बाद आपको जाना है गो टू वीडियो एनालिटिक्स और यहाँ पर जाकर के आपको डिस्कवरी पे जाना है। तीन बार स्वाइप अप इधर कीजिएगा राइट साइड में, तो आपको डिस्कवरी मोड आ जाएगा। डिस्कवरी में यहाँ पर देखिए इंप्रेशंस, इंप्रेशंस का मतलब होता है कि यूट्यूब ने मेरे इस वीडियो को चार लाख तिहत्तर हजार लोगों तक पहुंचाया है, four lakh seventy three thousand लोगों तक ये वीडियो गया है। और यहाँ पर देखिए इंप्रेशन क्लिक थ्रू रेट, यही है सीटीआर। यहाँ पर मेरा इंप्रेशन क्लिक थ्रू रेट इस वीडियो का है 7.6%, जो कि बहुत अच्छा है। पाँच से ज़्यादा है तो आपका बहुत अच्छा में जा रहा है, अगर दस से भी ज़्यादा हो गया तो बहुत ही अच्छा हो गया, मतलब वो बहुत ज़्यादा ज़्यादा अच्छा हो गया। और ये आप बोल सकते हो कि अच्छा है, मतलब ठीक ठाक है। तो मेरा इसका जो क्लिक थ्रू रेट है ये है 7.6% इस वीडियो का, मतलब क्या है कि टाइटल और टैग मेरा इस वीडियो का लगभग ठीक है। तो आपको यहाँ पर यही चीज़ देखना है, क्लिक थ्रू रेट अगर पाँच से आपका कम होता है तो आप कोशिश करो अपने थंबनेल को और ज़्यादा बेटर बनाने की और टाइटल को और ज़्यादा कैची टाइप का बनाने का और अट्रैक्टिव बनाने का। ये चीज़ यूट्यूब ने कल खुद कहा है अपने क्रिएटर इनसाइडर के वीडियो पे। ये था दोस्तों पहला पॉइंट। अब यूट्यूब ने यहाँ पर दूसरे क्वेश्चन का आंसर किया था कि जैसे रैंक कैसे करता है वीडियो। जैसे आप सर्च करना यूट्यूब पे, अभी आप लोग सर्च करना इस वीडियो के एंड होने के बाद how to upload YouTube videos, how to upload videos on YouTube, कुछ भी लिख के सर्च करना, मेरा वीडियो ही आपको रैंक वन में दिखेगा। तो ये यूट्यूब ने कहा है कि आपका वीडियो रैंक कैसे करता है, क्योंकि कई मेरे से भी लोग क्वेश्चन करते हैं, कई ऐसे स-, मेरे सब्सक्राइबर से वो लोग क्वेश्चन भी करते हैं कि मनोज भाई हमारा वीडियो में मैं टाइटल टैग डिस्क्रिप्शन सभी सही लगाता हूँ फिर भी रैंक नहीं करता। तो आज रैंक कैसे करता है उसके बारे में बात करते हैं। तो इसमें कहा गया था कि आपका वीडियो रैंक करने का दो फैक्ट, फैक्टर है, दो फैक्ट मैटर करता है। सबसे पहला आपका टाइटल, डिस्क्रिप्शन, टैग्स, ये तीनों मैच होना चाहिए आपस में। तीनों मैच कैसे होना चाहिए, जैसे टाइटल में अगर लिखा है मेरा घर, तो आपका डिस्क्रिप्शन पे भी मेरा घर वर्ड होना चाहिए और टैग्स में भी मेरा घर से रिलेटेड टैग होना चाहिए। तो ये तीनों मैच हो गया। तब ये क्या होता है कि एसईओ जो होता है यूट्यूब का सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन, उस पर वो परफेक्ट सूट करता है। पहला फैक्ट ये है वीडियो रैंक करने का कि टाइटल, डिस्क्रिप्शन, टैग मैच होना चाहिए। और दूसरा फैक्ट ये है कि परफॉर्मेंस, आपका वीडियो अपलोड हो जाने के बाद उसका परफॉर्मेंस कैसा है। परफॉर्मेंस का मतलब ये है कि वॉच टाइम, ऑडियंस रिटेंशन और पहले वन आवर में कितना व्यूज़ आया, आपका वॉच टाइम एवरेज लोग कितना देख रहे हैं, आपके वीडियो को कितने लॉन्ग समय के लिए देख रहे हैं, कितना डिसलाइक आ रहा है, लाइक आ रहा है, कितना कमेंट्स आ रहा है, ये सारे चीज़ मिला करके बोलते हैं परफॉर्मेंस। तो ये दो चीज़ मिला करके फैक्ट मैटर करता है आपके वीडियो को रैंक, रैंक करने में। मतलब ये है कि आप अगर टाइटल डिस्क्रिप्शन टैग सही भी लगा देते हो फिर भी आपका वीडियो रैंक कर जाएगा, इसका कोई गारंटी नहीं है। आपका वीडियो का परफॉर्मेंस भी बेटर होना चाहिए।
ये चीज़ यूट्यूब ने कल बात किया था, दूसरा पॉइंट। अब यहाँ पर थर्ड पॉइंट यूट्यूब ने बात किया था कि एक क्वेश्चन वहाँ पर किया है किसी ने, किसी ने कि अगर हम अपने वीडियो को अनलिस्ट या प्राइवेट पे अपलोड करने के बाद जब अपलोड जब लाइव करते हैं, पब्लिश करते हैं, तो क्या हमारे वीडियो में कुछ परफॉर्मेंस में कुछ इफेक्ट पड़ता है? मतलब वीडियो में हो सकता है रीच डाउन हो गया, इंप्रेशंस नहीं जा रहा, व्यूज़ कम आएगा, ऐसा हो सकता है। तो इसका आंसर यूट्यूब ने किया था कि नहीं, ऐसा कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है। आपके वीडियो का परफॉर्मेंस तब यूट्यूब देखता है जब आपका वीडियो पब्लिश हो जाता है, जब आपका वीडियो लाइव हो जाता है। जब तक आपका वीडियो अनलिस्ट में है, प्राइवेट में है, तब तक आपके वीडियो का कोई भी परफॉर्मेंस इफेक्ट नहीं करता। आपको जब आप लाइव कर देते हो, वीडियो को पब्लिश कर देते हो, लोगों तक आपका वीडियो का नोटिफिकेशन चला जाता है, उसके बाद से यूट्यूब उस पर नजर रखता है, यूट्यूब देखता है कि आपके वीडियो का परफॉर्म कैसा कर रहा है आपका लेटेस्ट वीडियो। तो ये चीज़ मैटर करता है, बाकी अनलिस्ट प्राइवेट से कोई भी इफेक्ट नहीं करता। तो दोस्तों ये तीन पॉइंट्स पे यूट्यूब ने जो है यहाँ पर बात किया था। तो उम्मीद करूंगा आप लोगों को सब कुछ क्लियर मैंने यहाँ पर एक्सप्लेन करने की कोशिश की है, समझाने की कोशिश की है। आप लोगों को उम्मीद करूंगा सब कुछ समझ में भी आ गया होगा। अगर वीडियो में आप लोगों को कुछ नॉलेज मिला हो तो इस वीडियो को एक लाइक कर देना, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना, साथ ही मुझे इंस्टा पर फॉलो कर लेना, मेरा manoj dey twenty three user name है और आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। चलिए आज की इस वीडियो में इतना ही, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।